एक मिसाइल मैन हुए थे जिन्हें डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम से जाना जाता है। हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जिनको मिसाइल मैन कहा गया था। मेरा, मेरी फहरिस्त का एक कवि है जिसे पूरी दुनिया में इस्माइल मैन के नाम से जाना जाता है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने हमारे देश को परमाणु संपन्न बनाया था। ये हमारी महफिलों को मुस्कुराहट संपन्न बनाते हैं। मुस्कुराहटें और कहकहे संपन्न बनाते हुए महफिलों में ताजगी और जिंदगी पैदा करना ये इनका कारनामा है। मैं आवाज़ देने जा रहा हूं, लेकिन चार छह मिसरे आपको सुना के जरा आपको जहनी तौर पर आमादा करना चाहता हूं। माननीय मंत्री जी, मैं उत्तर प्रदेश से आया हूं और हमारी हालत ऐसी है कि दस महीने हो चुके हैं बंद है हम पर मटन। दस महीने स्वामी जी, दस महीने हो चुके हैं बंद है हम पर मटन। दावतों में खा रहे हैं भिंडियां अहले सुखन, खा के गुइयां क्या दिखाएं शायरी के बांकपन। सूख के पालक का पत्ता हो गए हैं गुलबदन। नफरतों की भीड़ में देखो तो क्या क्या खो गया, सब्जियां हिंदू हुई बकरा मुसलमान हो गया। आपको साथ देना है और लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से आने वाले हास्य व्यंग को सफल हस्ताक्षर को, जो हिंदुस्तान से अमेरिका तक अपने खूबसूरत कलाम की खुशबू से पहचाना जाता है, मैं आवाज देता हूं भाई Sarvesh Asthana को कि वो तशरीफ लाएं और अपनी हास्य व्यंग की कविताओं और रचनाओं के साथ इस kavi sammelan mushaira को कामयाबी की मंजिलों के करीब पहुंचाएं।
आपने हमारी इस स्वागत में जितनी तालियां बजाई हैं, इसमें मैं आत्महत्या के सिवा कुछ नहीं कर सकता। हाँ, एक एक बार ज़रा पीछे तक शामिल होइए। क्या हम हम पहली बार देखिए आपके शहर में आए, दोबारा पता नहीं स्वामी जी बुलाएंगे कि नहीं बुलाएंगे। तो एक बार ज़रा खुलिए, थोड़ा सा खुलिए, ज़रा सा, हाँ खुलिए। आप भी सर, आप भी, आप भी, आप लोग जो खड़े हैं, ये बहुत इतनी घबराहट हमको है मंत्री जी, हम ज़िंदगी में कभी इतना घबराए नहीं जितना आज मुझे घबराहट हो रही। एक्चुअली क्या है, मैं महाराष्ट्र के इस इलाके में पहली बार आया हूँ। आपने मराठी में भाषण दिया, स्वामी जी ने भी थोड़ा बहुत मराठी बोला, और जितने कार्यकर्ता थे वो आपस में मराठी बोल रहे थे, हमारे अनाउंसर सर भी ए, मराठी बोल रहे थे, और हम कुछ नहीं समझ पा रहे थे, भगवान कसम कुछ नहीं समझ पा रहे थे। इतनी देर में मैंने एक लफ्ज़ सीखा है, लौकरिया। आ, यानी जल्दी करो। तो तो मैं लौकरिया, तो आप लोग तो ताली लौकरिया है ना। ये घबराहट बहुत हो रही थी। मैं अपनी मैं हाँ पढ़ी तो रहा हूँ।
जी सर्वेश भाई, सर्वेश भाई पढ़िए। जी जी हाँ।
नहीं, भगवान कसम मैं यहाँ पे माइक पे पढ़ने ही आया हूँ और, और कुछ नहीं। कभी कभी झूठ बोले नहीं आज तक, मैं पढ़ने ही आया हूँ। और जब मंत्री जी सामने बैठे हो तो हमें झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है, है? है? नहीं नहीं नहीं, अरे नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ। मैं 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 भगवान कसम वो नहीं कह रहा हूँ। नहीं, आप गलत गलत समझ रहे हैं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ। जब जब इतने प्यारे मंत्री इतने प्यारे मंत्री इतना अनाउंसमेंट कर रहे हैं तो सच ही कर रहे होंगे। <laughs> तो, तो इसलिए झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। आप लोग जो समझ रहे हैं मैं वो कह नहीं रहा हूँ, <laughs> लेकिन मैं भीतर भीतर कह वही रहा हूँ जो आप समझ रहे हैं। <laughs> बहुत बहुत मुस्कुराते हुए हमारे मंत्री जी हैं, युवा हैं, और जब युवा नेतृत्व आता है ना तो डेवलपमेंट ज़्यादा अच्छा होता है।
जी
इसलिए एक बार हमारे प्रिय संजय जी के लिए आप लोग ताली बजा दें।
वाह वाह वाह।
और मुझे घबराहट वास्तव में हो रही, झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मुझे अपनी स्थिति बिल्कुल जंगल के बंदर की तरह महसूस हो रही। बिल्कुल क्या था, शेर जंगल का राजा था, जब देखो तब शेर ही राजा, जिधर नज़र जाए तो शेर ही राजा। जंगल वाले ऊब गए, बोले यार एक ही शासन है, एक ही सत्ता है, एक ही राजा है, मोनोटोनी हो गई है, बदलाव करो। बोले क्या बदलाव करें? बोले राजा बदलो। किसको राजा बनाएं? बोले जो खूब एक्टिव हो उसको राजा बनाओ। तो बंदर को जंगल का राजा बना दिया गया, जैसे आज हमारे नदीम भाई को संचालक बना दिया गया, तो बंदर को जंगल का राजा बना दिया गया। बंदर जंगल के राजमहल में रहने लगा। हमसे जुड़े रहना, देखो जल्दी से बैठ जाओ सर।
हाँ।
बंदर जंगल के राजमहल में रहने लगा।
वाह।
बीस बीस पच्चीस दिन के बाद एक बकरी रोती हुई आई, बोली राजा साहब शेर ने हमारे बच्चे को पकड़ लिया है, आप चलो बचाओ चल के। बंदर बोला हाँ हाँ क्यों नहीं, चलते हैं बचाएंगे। बंदर पहुंचा, देखा शेर बच्चे को दबाए पेड़ के नीचे बैठा है। बंदर दौड़ा और लपक के पेड़ पे चढ़ गया। एक डाल से कूदा, दूसरी पे, तीसरी पे, चौथी पे, पांचवी पे, छठी पे। तो बकरी रोने लगी, बोली राजा साहब जल्दी बचाइए नहीं तो शेर बच्चे को खा जाएगा। अब बंदर का जवाब और हिंदुस्तान की राजनीति और उदगीर की भयंकर तालियां, जल्दी बचा, अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं, बोले बोले जल्दी बचाइए नहीं तो शेर बच्चे को खा जाएगा।
जी।
बंदर बोला देखो बकरी, तुम्हारा बच्चा बचे या ना बचे, हमारी भागदौड़ में कोई कमी हो तो बताओ। तो, तो, तो
<laughs>
इस, इसी, इसी बीच, इसी बीच चाय वाला भी आ गया।
वाह।
हम चाय वाले को रोक भी नहीं सकते, क्या पता अगला प्रधानमंत्री उदगीर से ही निकले है?
आ, लेकिन लेकिन इसमें आ, सर्वेश भाई ये है कि सिर्फ चाय बेचने से किसी के प्रधानमंत्री बनने की कोई गारंटी नहीं है। प्रधानमंत्री बनने के लिए चाय बेचने के साथ साथ बीवी को भी छोड़ना पड़ता है।
आ, आपने देखा वो क्या अपनी बीवी लेके आया था यहाँ पे?
<laughs>
<laughs> बीवी को छोड़ के ही आया था। एक बार उसके लिए भी तालियां बजाइए।
जी।
वो अपना काम कर रहा था, वो उस, वो अपना काम कर रहा था, हम अपना काम कर रहे थे, ये अपना काम कर रहे थे। मैं लखनऊ में रहता हूँ, लखनऊ के पास एक kavi sammelan था, mushaira था, मुश्तरका था, हमारी तरफ भी एक साथी होता है। हम और नदीम फर्रुख भाई कार, बिल्कुल सच्ची घटना, भगवान कसम सच्ची, झूठ बिल्कुल झूठ नहीं। हम और नदीम फर्रुख भाई जा रहे तो रास्ते में देखा सड़क के किनारे दो मजदूर काम कर रहे हैं, एक गड्ढा खोद रहा था और दूसरा उस खुदी हुई मिट्टी को फिर से गड्ढे में डाल रहा था। कादरी साहब, बिल्कुल भगवान कसम सच घटना। तो हमने कहा नदीम भाई ये अद्भुत काम हो रहा है, आओ चलो पता करते हैं क्या। तो हम रुके वहाँ पे गए, हमने कहा भैया ये क्या कर रहे हो तुम, एक जना गड्ढा खोद रहा है, दूसरा उसी मिट्टी को वापस डाल रहा है, ये क्या है? तो उसमें से एक बोला बाबूजी हम मनरेगा के मजदूर हैं, तीन लोगों की ड्यूटी थी, एक को गड्ढा खोदना था, एक को पौधा लगाना था, दूसरे को वापस मिट्टी डालनी थी। पौधा लगाने वाला छुट्टी पे है, हम अपना काम कर रहे हैं। <laughs> तो, तो, तो हम अपना काम कर रहे हैं। आप लोग बहुत अच्छा सुन रहे हैं, बहुत अच्छा।
वाह
घबराहटें थी क्योंकि मुझे लग रहा था पता नहीं यहाँ पर हिंदी आप लोग समझेंगे कि नहीं, लेकिन इतना बढ़िया। और एक बात मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ बहुत ईमानदारी से कि सवेरे से हम यहाँ पर आए हुए हैं उदगीर में। आदरणीय स्वामी जी और जो हमारे लोग थे उन लोगों ने इतना अच्छा मेहमान नवाजी की है, इतनी अच्छी मेहमान नवाजी की है कि मुझे मन कर रहा है कि मैं यहीं रहने लगूं। बिल्कुल वास्तव में क्या बतलाऊं इस धरती पर कैसा लगता है, जो अच्छा लगा वो मैं अच्छा कह रहा हूँ। क्या बतलाऊं इस धरती पर कैसा लगता है, इस मिट्टी का ज़र्रा ज़र्रा अपना लगता है।
वाह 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 वाह।
बिल्कुल अपना लगता है, बिल्कुल अपना लगता है, बिल्कुल ईमानदारी से। और जब मंत्री जी घुसे, जिस तरह से मुस्कुराते हुए वो आए थे, तो मैं समझ गया। आमतौर पर हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में मंत्री लोग आते हैं बिल्कुल ऐंठे हुए आते हैं, लगता जैसे कि मंत्री नहीं पता नहीं क्या है। लेकिन हमारे जब ये मंत्री जी आए संजय जी, बिल्कुल ऐसा लगा कि जैसे हमारे आम आदमी कोई, हमारे बीच का कोई व्यक्ति आया हो, हमने उसको मंच पर बिठा दिया हो।
क्या बतलाऊं इस धरती पर कैसा लगता है, इस मिट्टी का ज़र्रा ज़र्रा अपना लगता है।
क्या कहना, आहा,
मंदिर, मस्जिद, गिरजा, द्वारे चाहे जैसे हों, लोग जहाँ अच्छे होते हैं अच्छा लगता है।
वाह, अच्छा लगता है। वाह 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 वाह
लोग जहाँ अच्छे होते हैं अच्छा लगता है।
वाह वाह वाह
बहुत बहुत बढ़िया लगा। मैं शुरू में ऐसा लग रहा था कि जैसे मतलब आप लोग हंसते हंसते नहीं हैं। और अच्छा क्यों हंसें भाई, मतलब क्यों ताली बजाएं? कोई आप लोग ताली बजाने वाले हैं क्या? हा? लेकिन मैं एक बात बहुत बता रहा हूँ, मैं बहुत पढ़ा लिखा विद्वान आदमी हूँ। <laughs> भगवान ने आपको सांसें गिन कर दी हैं, जितनी सांसें स्वामी जी दी गई हैं आपको इसी जन्म में पूरी करनी है, दूसरा जन्म नहीं मिलेगा। धड़कनें भगवान ने गिन कर दी हैं, इसी जन्म में पूरी करनी है, दूसरा जन्म नहीं मिलेगा। इसी तरह से भगवान ने तालियां भी गिन कर दी हैं, आपको इसी जन्म में सारी बजानी है। अभी नहीं, अगर आपने तालियां कम बजाई तो अगले जन्म में आपको थोड़ी ज़्यादा बजानी पड़ सकती हैं, और अगर आपने बिल्कुल नहीं बजाई तो भगवान आपको एक जन्म सिर्फ ताली बजाने के लिए ही दे देगा, और उसमें भी आपको फ़ायदा देगा। ऐसा नहीं है मतलब आप एक जगह खड़े होकर ताली नहीं बजाएंगे, आप घर घर जाकर ताली बजाएंगे और वहाँ से आपको पैसे मिलेंगे। तो अगर आप वो पैसे कमाना चाहते हैं तो आज ताली मत बजाइए, अगर ठीक ठाक जीना चाहते हैं तो एक बार खुल के सब लोग तालियां बजाइए। आप जैसे लोग अब मिलते नहीं हैं, आप जैसे लोग अब मिलते नहीं हैं। मैं समझ गया कि आप लोगों के पास कोई काम धाम नहीं है, <laughs> सब, सब खाली बैठे हैं, तो चलो आओ kavi sammelan mushaira सुनते हैं।
वाह वाह वाह
आप जैसे लोग अब मिलते नहीं हैं, इस महक के फूल अब खिलते नहीं हैं।
वाह वाह वाह,
अरे आप चलकर आ गए हैं शुक्रिया, लोग तो भूकंप में हिलते नहीं।
आहा, वाह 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 वाह
ये ये ला, ये लातूर भूकंप के लिए भी बहुत प्रसिद्ध हुआ था। लातूर और उस्मानाबाद में हम लोग न्यूज़ देखते थे। जब आज यहाँ आकर के मैंने देखा ज़िला लातूर, तो मुझे उन तमाम उन लोगों की याद आई जिनके बड़े नुकसान हुए होंगे उस भूकंप में। मैं उन सबको भी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। ये प्रयाग वाली जो मुंबई में रहने लगी हैं, बड़ा पहले तो शुरू में बड़ा मोहब्बत वोहब्बत वाला सुनाया इन्होंने, बाद में रामलीला करने लगी। जब ये मोहब्बत वाला सुना रही थी तो हमारे अध्यक्ष महोदय बैठे बगल में, बहुत बड़े शायर हैं, फिल्मों में बहुत लिखा इन्होंने, बहुत ज़्यादा लिखा। हमने बड़ा ट्राई किया, हमको लिए नहीं गया।
नहीं सही, मुझे अपने पिताजी याद आ गए। मेरे पिताजी चाहते थे मैं आईएएस अफसर बनूं। बिल्कुल सच्ची घटना बता रहा हूँ, भगवान कसम, झूठ कभी बोला ही नहीं है, कभी कभी नहीं बोला, कभी कभी नहीं बोला। तो मैंने आईएएस का एग्ज़ाम दिया सर, तो प्रीलिम्स एग्ज़ाम दिया नदीम भाई तो उसमें मेरी मार्कशीट तो आई लेकिन नंबर वहीं रह गए।
जी,
और पिताजी बड़े नाराज़ बोले, पिताजी बड़े नाराज़ बोले ये कुछ नहीं करेगा, इसको घर से निकाल देंगे अगर सेलेक्ट नहीं हुआ, कोई दूसरी फील्ड चुनो।
वाह
तो हमने कहा अच्छा वकील बनता हूँ, तो एलएलबी की कचहरी, बिल्कुल मैं सच्ची घटना अपनी ज़िंदगी की बता रहा हूँ। एक महीने तक मैं कचहरी में बैठा रहा, बक्सा लेके, बैंड लगा के, काला कोट पहन के, एक मुकदमा मेरे पास नहीं आया। पिताजी बहुत खफा, बोले इसको फाइनली निकाल दो घर में। तो मदर ने कहा कि थोड़े और ऑप्शन दो। तो पिताजी ने कहा अच्छा तुम बोलते अच्छा हो, पॉलिटिक्स में जाओ। तो हमने उत्तर प्रदेश की हर पार्टी में जा कर के दरख्वास्त दी। हमने कहा हमें ले लो। उन्होंने कहा नहीं, यहाँ पढ़े लिखे लोग नहीं लिए जाते। तो तो
वाह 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 वाह।
तो नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सच्ची बात है, सच्ची, भगवान कसम, झूठ नहीं।
अरे झूठ झूठ तो बोलते ही नहीं आप।
तो तो पिताजी फाइनली हमको घर से निकालने के लिए तैयार हो गए, बिल्कुल फाइनली घर से निकालने के लिए तैयार। हमारे टाइम के पिताजी खुद अपने आप नहीं निकालते थे, मदर के थ्रू निकलवाते थे। मदर ने आके हमसे कहा तुम्हारे बाबूजी कह रहे हैं कि कल से दिखाई मत पड़ना और तुमने कोई नाम नहीं किया, कुछ नहीं कर पाए हो, वो तुमको घर से निकाल रहे हैं। फिर उनकी ममता जागी, बिल्कुल सच्ची घटना बता रहा हूँ, लगभग 20-22 साल पुरानी। बोली जाओ अपने पिताजी के पैर पकड़ लो, आखिर बाप तो तुम्हारे ही हैं, हो सकता माफ़ कर दें। तो मैंने पिताजी के पैर पकड़े, हमने कहा पिताजी आप हमको एक मौका दे दीजिए, मैं इन आईएएस अफसरों, इन नेताओं, इन वकीलों, इन सबसे ऊपर उठकर दिखाऊंगा। आज ऊपर खड़ा हूँ, सब नीचे बैठे हुए हैं।
वाह
आज सब नीचे बैठे हुए ऐसा
भाई वाह वाह वाह।
मैं मैं सर लखनऊ लखनऊ से आया हूँ। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। हम लोग क्या व्यंग्यकार क्या हैं, वो नेताओं पर, पुलिस पर और व्यवस्था पर लिखते हैं। वो इसलिए लिखते हैं क्योंकि व्यंग्य उन्हीं पर किया जा सकता है जिनसे समाज गवर्न होता है, जो समाज को दिशा देते हैं उन्हीं पर सेटायर किया जा सकता है। रिक्शे वाले पर, मजदूर पर व्यंग्य नहीं किया जा सकता। एक मजदूर पर व्यंग्य नहीं किया जा सकता, उसके पास कोई नेतृत्व तो है ही नहीं, उस पर क्या व्यंग्य किया जाएगा। तो जो हम लोग व्यंग्य करते हैं वो किसी व्यक्ति पर नहीं करते, वो उस प्रवृत्ति पर व्यंग्य करते हैं। मैं लखनऊ से आया हूँ, लखनऊ राजधानी है और राजधानी में एक विधानसभा मार्ग होता है। ये आपकी राजधानी नहीं है महाराष्ट्र की, उदगीर मेरे ख्याल से कभी नहीं बनेगा। नहीं, यहाँ राजधानी के हवाई अड्डा तक तो है नहीं, हमको हैदराबाद की शरण जाना पड़ा। तो लेकिन मंत्री जी का ऐसे अगर रहा तो एक दिन यहाँ हवाई अड्डा जरूर बनेगा।
देखिए हम भी ट्राई कर सकते हैं क्या सर? तो लखनऊ में एक विधानसभा मार्ग है विधा अब अब मुझसे जुड़िएगा, मैं व्यंग्य की भाषा बोलूँगा, मुश्किल से मैं सात आठ मिनट और मंच पे हूँ।
जी।
मुझे पता है कि दस बजे के बाद कार्यक्रम को ज़्यादा लंबा नहीं खींचा जा सकता, दस पंद्रह मिनट दस बजे तक का सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है। लेकिन जब मैं माइक पे खड़ा होता हूँ तो मैं खुद को सुप्रीम कोर्ट समझने लगता हूँ, मैं क्या करूँ, <laughs> अब बाद में जमानत करवाता घूमता रहता हूँ। तो इसलिए जो है बस पाँच सात मिनट और।
जी जी जी
लखनऊ में एक विधानसभा मार्ग है। अभी जब यूपी के इलेक्शन हुए तो उसके दो महीने पहले मैं वहाँ से गुजर रहा था।
जी।
विधानसभा मार्ग उस सड़क को कहते हैं, ज्ञान की बात बता रहा हूँ, अगर बिल्कुल सही ज्ञान हो तो ताली हो जाना। विधानसभा मार्ग उस सड़क को कहते हैं जिस पर विधानसभा बनी होती है।
सही बात।
जिस सड़क पर विधानसभा नहीं होती उसको महात्मा गांधी मार्ग कहते हैं।
वाह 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 वाह।
तो उस पर बहुत सारे लोगों से मुलाकात हो जाती है, कभी किसी नेता से, कभी किसी इंजीनियर से, कभी किसी डॉक्टर से, कभी किसी से। तो मैं निकल रहा था तो देखा एक गिरगिट जा रहा।
हम्म।
आप लोग गिरगिट जानते हैं? हाँ, हम लोग होते उसी के जैसे, बस शो नहीं करते हैं, सब लोग उसी के जैसे होते हैं। तो मैंने उस गिरगिट से बात की छोटी सी। हमने लखनऊ के विधानसभा मार्ग पर इधर से उधर और उधर से इधर और फिर इधर से उधर जा रहे गिरगिट नरेश से हमने पूछा, नरेश माने राजा, गिरगिटों का राजा, गिरगिट नरेश से हमने पूछा, गिरगिट जी बता सकते हैं अपने और मौका परस्त नेता के बीच आपसी संबंध को तुलनात्मक रूप से समझा सकते हैं?
हाँ जी।
गिरगिट बोला, अस्थाना जी किसी गिरगिट की मौका परस्त नेता से तुलना करना महापाप है। अब तालियां उठाना, किसी गिरगिट की मौका परस्त नेता से तुलना करना महापाप है, क्योंकि रंग बदलने के मामले में नेता गिरगिट का बाप है। बहुत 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 अच्छा। एक और क्षणिका आपको सुनाता हूँ, फिर मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। अगले अगले साल हमें फिर बुलाइएगा, एक आध साल बाद, तो, तो हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम दीजिएगा, हमें दस पंद्रह मिनट में मज़ा नहीं आता। तो हम अपने मित्र दरोगा जी के घर गए।
वाह।
ये इंट्रास्पेक्शन का व्यंग है, सेल्फ एनालिसिस का व्यंग है। आप सोचो कभी कुछ हो कुछ जाए। हम अपने मित्र, कादरी साहब सुनिएगा, हम अपने मित्र दरोगा जी के घर गए, देखा दरोगा जी मर गए। बदली हुई परिस्थिति, हम को किसी काम से गए थे, मरे गए। हम अपने मित्र दरोगा जी के घर गए, देखा दरोगा जी मर गए। हमने उनकी पत्नी से पूछा, भाभी जी दरोगा जी कैसे मर गए? क्या रस्सी से लटक कर आत्महत्या कर गए, या फिर कोई जहर पिया था, अथवा कोई एसिड लिया था, या फिर कोई जहरीला पाउडर फांका था?
जुड़े रहना प्यारे लोगों, बहुत अच्छे हो आप। कोई जहर पिया था अथवा कोई एसिड लिया था या फिर कोई जहरीला पाउडर फांका था, वो बोली भाई साहब ना ही ये रस्सी से लटक कर मरे हैं, ना ही कोई जहर पिया था, ना ही कोई एसिड लिया था, ना ही कोई जहरीला पाउडर फांका था, लेकिन लाख मना करने के बावजूद कल शाम अपने गिरेबान में झांका था। बस बस मैं अंतिम एक मिनट और लेते हुए वो जो मैं कहने जा रहा था, इन्होंने श्रृंगार की kavita पढ़ी जब, तो हमारे अध्यक्ष महोदय ने हमसे कहा सर्वेश तुम नहीं लिख सकते हो प्यार मोहब्बत की। हमने कहा क्यों नहीं लिख सकते, लेकिन हास्य कवि को कोई सर गंभीरता से नहीं लेता है। मतलब मैं चाहे जितना घोर श्रृंगार सुना दूं, अपना दिल फाड़ के रख दूं, लेकिन आप लोग उसको हंसी में ही ले लेंगे। तो हम लोग असली में मोहब्बत नहीं करते, खाली सोच लेते हैं, सोच के ही काम चला लेते हैं, असली में कोई सीरियसली लेगा नहीं।
अच्छा,
आज तक हज़ारों जगह ट्राई किया, किसी ने I love you हमसे नहीं कहा। तो फिर चार पंक्तियां बस सुनिए, मैं यहीं से बात ख़त्म करता हूँ।
स्वागत स्वागत।
मैं अक्सर सोचता हूँ तुम मिलो कुछ बात हो जाए, थोड़ी वाह वाह करो।
हाँ हाँ, मैं अक्सर सोचता हूं तुम मिलो कुछ बात हो जाए।
नहीं आप मत सोचिए, आपसे नहीं कहा है सोचने के लिए, अब तुमसे मिलके हम क्या करेंगे <laughs> बता।
अच्छा, मैं ना सोचूं। <laughs>
मैं अक्सर सोचता हूँ तुम मिलो कुछ बात हो जाए, घिरे बादल घने से और फिर बरसात हो जाए। हाँ थोड़ा और उठाना, हाँ क्योंकि अंतिम पंक्तियाँ हैं। मैं अक्सर सोचता हूँ तुम मिलो कुछ बात हो जाए, घिरे बादल घने से और फिर बरसात हो जाए, मैं तुमको साथ लेकर कार से जब घूमने निकलूं।
वाह वाह वाह, ओहो,
स्वामी जी भी वो कर रहे हैं। <laughs> मैं अक्सर सोचता हूँ तुम मिलो कुछ बात हो जाए। सुशांत शिंदे जी गए क्या हैं? सुशांत जी आपको समर्पित करता हूँ। <laughs> मैं अक्सर सोचता हूँ तुम मिलो कुछ बात हो जाए, घिरे बादल घने से और फिर बरसात हो जाए, मैं तुमको साथ लेकर कार से जब घूमने निकलूं कि पंचर हूँ सभी टायर वहीं पर रात हो जाए।
<laughs> वाह यार, वैवाहिक विज्ञापन सुना देते वो। एक बात यह है कि इनकी एक बड़ी मशहूर रचना है वैवाहिक विज्ञापन, उसमें हास्य भी है, व्यंग भी है और एक ऐसा सटायर, एक ऐसा संदेश जो उदगीर की इस सुधी जनता के बीच में पेश किया जाना चाहिए। मैं चाहता हूं मेरा साथ दीजिए, जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। और मैं भाई Sarvesh Asthana जी से निवेदन कर रहा हूं कि वो रचना दो।
ये एक्चुअली मेरी स्टाइल थी। हम हमने कहा हम वापस बैठेंगे तुम आके फिर से बुलाना, तो जिससे मेरी मार्केट थोड़ी बढ़ेगी। एक बार और ताली बजा दीजिए आप लोग।
<laughs>
ये ये भी सत्य घटना पर आधारित है।
जी।
मैंने बिल्कुल भगवान कसम सत्य घटना पर कभी झूठ नहीं बोला। ये थोड़ा पुरानी घटना है। मैं तब क्लीन शेव रहता था, अब मेरे फ्रेंच कट दाढ़ी है, तब मैं क्लीन शेव रहता था। हैंडसम तो खैर मैं आज भी हूँ, लेकिन तब मैं ब्यूटीफुल टाइप का हैंडसम था। <laughs> बिल्कुल इसके बिटिया जैसा। फ़ोन रख दो बिटिया, फ़ोन रख दो।
जी।
तो ये लड़कियों की क्या आदत होती है, अपना सुना लेंगे, हम लोग वहाँ वाह वाह करते रहते हैं, फिर वो अपना फ़ोन में लग जाते हैं, हम लोग आहा आहा करते रहते हैं। <laughs> ये बिल्कुल सच्ची घटना पर आधारित। मैं क्लीन शेव रहता था।
जी।
हम हम दस भाई बहन, दस भाई बहन हैं बस।
जी।
<laughs> नहीं, हम लोग उस ज़माने के दस भाई बहन हैं जब हमको अंग्रेज़ों से लड़ना था तो दस भाई बहनों की ज़रूरत होती थी। आज हम एक हैं या अधिकतर दो हैं, क्योंकि बेरोज़गारी से लड़ना है, महंगाई से लड़ना है, ये दस भाई बहनों के साथ इनसे नहीं लड़ा जा सकता है। तो तो मैं क्लीन शेव रहता था <laughs> और नौ भाई बहनों की शादी हो गई थी, मेरी हो नहीं रही थी।
वाह।
बिल्कुल सच्ची, कोई ससुर आता ही नहीं था, कोई ससुर नहीं आता था। अच्छा, मैं लड़की भी नहीं था कि किसी के साथ भाग ही जाता। <laughs> नहीं, सही बात, आप, आप सोच लीजिए, जितने पुरुष बैठे हैं सैकड़ों के साथ भागने की सोची, लेकिन किसी के साथ नहीं भाग पाए। तो मैं भाग भी नहीं सकता था, जहाँ माँ बाप करते वहीं होना था, कोई आते नहीं था। एक आया, मैं क्लीन शेव रहता था, हमको देखा, बिल्कुल सच्ची घटना, चल दिया। पिताजी ने कहा भाई साहब आप क्यों जा रहे हैं? बोला इससे कौन शादी करेगा, ये तो बच्चा है। मुझे बहुत बुरा लगा, मैंने पूरी दाढ़ी रख ली। दूसरा आया, वो भी चल दिया। पिताजी ने कहा आप क्यों जा रहे हैं? बोले इससे कौन शादी करेगा, ये तो गुंडा है। तब मैंने मध्य मार्ग अपनाया। नहीं, भगवान कसम सच्ची, झूठ नहीं है, नहीं है झूठ, बिल्कुल झूठ नहीं। फिर भी कोई प्रपोजल नहीं आया। एक दिन लखनऊ में mushaira kavi sammelan, तो हमारे तब नदीम फर्रुख से ही हमारी दोस्ती थी, इन लोगों से तब मुलाकात नहीं हुई थी। तो नदीम भाई को हमने बुलाया था, दोपहर का खाना मेरे घर खाने आए। हम लोग आमतौर पर दोपहर का खाना घर का खाना ढूंढते हैं कहीं। तो ये बैठे हुए थे, पिताजी हमारे मुंह लटकाए बैठे हुए। नदीम भाई ने पूछा चाचा जी क्या बात, आप इतना दुखी क्यों हैं? तो पिताजी बोले किसी तरह सर्वेश की भी शादी हो जाती तो हम गंगा नहा लेते। अच्छा, हमारे यहाँ उत्तर भारत में, हमारे हिंदू धर्म में जब कोई अच्छा या बुरा काम कंप्लीट होता है तो गंगा नहाई जाती है। मैं ये नहीं समझ पा रहा था कि पिताजी मेरी शादी को अच्छा काम समझ रहे हैं कि बुरा काम समझ रहे हैं। बिल्कुल भगवान भगवान कसम सच बात है। तो, तो हम तो नदीम तो बहुत खूब पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर हैं, प्रोफेसर हैं, पढ़ाते हैं, तो पता नहीं कब पढ़ाते हैं। तो <laughs> लेकिन, लेकिन डॉक्टर तो इन्होंने पिताजी से कहा कि चाचा जी ऐसा करो कि सर्वेश भाई का एक मैट्रिमोनियल विज्ञापन निकलवा दो, हो सकता कोई पार्टी फंस जाए। मंत्री जी अद्भुत kavita है, जुड़िएगा। तो हो सकता है वैवाहिक विज्ञापन निकलवा दो, हो सकता है कोई पार्टी फंस जाए। तो मेरा विज्ञापन निकलवाया गया अखबार में, उसमें मेरी उम्र 28 साल छपनी चाहिए थी, लेकिन वो गलती से 82 साल छप गई, 2882 छप गया। अब हम निश्चिंत हो गए, हमने कहा अब तो मेरी शादी हो नहीं पाएगी, कुंवारा ही रहना पड़ेगा। चूँकि अटल जी के शहर लखनऊ से हूँ, इसलिए हो सकता है भारत का प्रधानमंत्री भी बनना पड़ जाए। ले, लेकिन, लेकिन मेरे लिए प्रपोजल्स आए, भगवान कसम आए, घर पे रखे हैं, आप लोग आके देख सकते हैं।
<laughs>
प्रपोजल्स आए 70 साल वाली का, 75 साल वाली का, 78 साल वाली का, 78 वाली का। तो हमने अपने पिताजी की तरफ देखा, स्वामी जी, उनकी उम्र 80 साल थी। हमने मन ही मन उनसे पूछा, पिताजी ये विज्ञापन आपने मेरे लिए निकलवाया कि अपने लिए निकलवाया? तो वहीं से ये kavita तैयार हुई थी, सच्ची घटना पर। एक बार तालियां बजाइए, मैं अपनी kavita शुरू करता हूँ।
हाँ,
पिताजी को हमारी शादी का ख्याल आया, फिर मेरी शादी हुई लेटेस्ट जो, तो हमारे साले साहब देखने आए हमको, उनका घर का नाम पम्मू है।
वाह।
वो हमको देख के पहुँचे, ससुर साहब हमारे प्रोफेसर केमिस्ट्री के, तो उनसे कह रहे हैं पापा लड़का अच्छा है, यूनाइटेड नेशंस में नौकरी भी करता है, तनख्वाह भी अच्छी है, लेकिन कवि है। हमारे ससुर साहब बहुत भोले भाले, उन्होंने जवाब दिया, अगर वो जवाब मुझे पता होता तो आज मैं कुंवारा ही होता। बोल, बोले लड़का अच्छा यूनाइटेड नेशंस में नौकरी करता है लेकिन कवि है। तो हमारे ससुर साहब कह रहे हैं कोई बात नहीं, एक आध कमी तो सब में होती है। ये, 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 ये पिताजी को हमारी शादी का ख्याल आया, इसलिए उन्होंने हमारा वैवाहिक विज्ञापन निकलवाया।
<laughs>
लेकिन अखबार ने मेरे बारे में पता नहीं क्या नापा, मेरा वर्णन खरीद बिक्री वाले कॉलम में छापा।
वाह, सुनिए,
खरीद बिक्री, खरीदो बेचो, मेरा वर्णन खरीद बिक्री वाले कॉलम में छापा। शायद अखबार मेरे अस्तित्व के मामले में कुछ धोखा खा गया, इसीलिए तो मेरा वर्णन निविदा सूचना के बिकाऊ माल में आ गया।
वाह वाह वाह।
निविदा सूचना को टेंडर नोटिस भी कहते हैं। मेरा वर्णन टेंडर नोटिस के बिकाऊ माल में आ गया। अब मुझे खरीदने के लिए टेंडर्स आने लगे, अपने अपने जोर आजमाने लगे। अब मुझे खरीदने के लिए टेंडर्स आने लगे, अपने अपने जोर आजमाने लगे। एक में था माल कितना पुराना है, जो खरीदते हैं उसकी जानकारी ले सकते हैं।
वाह,
एक में था माल कितना पुराना है, दूसरे में था क्या जहाँ है जैसा है वहीं से उठाना है।
हाँ वाह।
एक में था माल कितना, तो थोड़ा सा इसमें शामिल होइएगा। एक में था माल कितना पुराना है, दूसरे में था क्या जहाँ है जैसा है वहीं से उठाना है। तीसरा पूछ रहा था मशीनरी की क्या कंडीशन है।
वाह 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 वाह
और चौथे में खाली कुर्सियों की भी जिम्मेदारी उठा लेना। तीसरा पूछ रहा था मशीनरी की क्या कंडीशन है, और चौथा जानना चाह रहा था क्या एक बार ट्रायल करने की परमिशन है।
वाह हा, हा।
पिताजी को लगा पिताजी को लगा मामला तो संगीन होता जा रहा है। अच्छा खासा नौकरी शुदा विवाह योग्य बेटा लगता है बिगड़ी हुई मशीन होता जा रहा है। इसलिए पिताजी ने अखबार को उसकी गलती के मामले में कंप्लेंट दर्ज कराई। अखबार ने भूल सुधार की और अगले दिन मेरे बारे में सूचना किराए के लिए खाली में आई। मतलब कहाँ बेचे दे रहे था, किराए पे उठा रहे हैं, कुछ तो विकास हुआ। अगले दिन मेरे बारे में सूचना किराए के लिए खाली में आई। कई किराएदार आए, कुछ तो साथ में एडवांस तक लाए। अब असली kavita शुरू होती है जिसका इशारा नदीम फर्रुख जी ने किया था।
तालियों की गूंज में स्वागत कीजिए।
हाँ, कई किराएदार आए, कुछ तो साथ में एडवांस तक लाए। एक किराएदार से पिताजी ने पूछा, महोदय कौन है आप? वो बोला, पढ़ी लिखी जवान बेटी का गरीब बाप।
आहा, वाह वाह वाह।
एक किराएदार से पिताजी ने पूछा, महोदय कौन हैं आप? वो बोला, पढ़ी लिखी जवान बेटी का गरीब बाप। आपने सूचना निकाली है कि आपका नौकरीशुदा विवाह योग्य बेटा किराए के लिए खाली है। हालांकि मैं आपको मुंह मांगी रकम कभी नहीं दे पाऊंगा, लेकिन वादा करता हूं कि अपना घर द्वार बेचकर कम से कम साल दो साल के लिए किराए पर अवश्य ले पाऊँ।
वाह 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 वाह।
आप मुझे हताश मत कीजिएगा, मैं जिस तरफ इशारा कर रहा हूं आप लोग समझ गए हैं। आप मुझे हताश मत कीजिएगा, इस गरीब बेटी के बाप को निराश मत कीजिएगा। आप मुझे हताश मत कीजिएगा, इस गरीब बेटी के बाप को निराश मत कीजिएगा, क्योंकि इससे मेरा कल्याण हो जाएगा। भले साल दो साल के लिए ही सही, पर एक निर्धन बेटी को सुहाग तो मिल जाएगा।
वाह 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 वाह।
भले साल दो साल के लिए ही सही, पर एक निर्धन बेटी को सुहाग तो मिल जाएगा और मेरी समझदार बेटी आपका पूरा किराया अदा कर जाएगी। अगर ये पंक्ति, एक ये मिसरा, ये लाइन अगर आपको ठक से महसूस हो कि इस व्यक्ति ने अच्छी मतलब ज़रूरी बात उठाने की कोशिश की है, तो आप ज़रूर तालियां बजाइएगा। तब आप किराया बढ़ा दीजिएगा, अपने बेटे को दूसरी जगह उठा दीजिएगा, क्योंकि दहेज के मौसम में आजकल ऐसे भी दिन आने लगे हैं कि माँ बाप अपने विवाह योग्य बेटों को किराए पर उठाने लगे।
वाह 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 वाह।
क्योंकि दहेज के मौसम में आजकल ऐसे भी दिन आने लगे हैं कि माँ बाप अपने विवाह योग्य बेटों को किराए पर उठाने लगे हैं और गरीब माँ बाप की बेटियाँ इसी तरह अपनी गरीबी का प्रायश्चित करती रहती हैं। इसीलिए तो शादी के बाद बहुत जल्द किसी न किसी वजह से मरती रहती हैं।
वाह।
तो भाइयों बहनों तो भाइयों बहनों ये जो मैं आपको हंसता मुस्कुराता स्माइल मैन दिख रहा हूँ, अंतिम पंक्ति kavita और काव्य पाठ की आपकी तालियों से विदा चाहता हूँ। तो भाइयों बहनों, ये जो मैं आपको हंसता मुस्कुराता स्माइल मैन दिख रहा हूँ, असलियत ये है कि मैं एक दहेज लोभी बाप का बेटा हूँ और हर साल किराए पर बिक रहा हूँ, हर साल किराए पर बिक रहा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार आपका।